नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RPSC only YouTube channel और आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे हम डिस्कस करते हैं आरपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इम्पोर्टेंस न्यूज़ होती हैं और जो भी आप कह सकते हैं व्यूज वाले भी पोर्शन को हम डिस्कस करते हैं जो आरपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होता है। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज यानी तेईस नवंबर 2017 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस की। सबसे पहले हम जिस न्यूज़ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों वो है ब्रह्मोस मिसाइल से संबंधित। दोस्तों जैसा कि आपको पता ही होगा निश्चित तौर पर यह बहुत बड़ी घटना थी। जो सुखोई फाइटर प्लेन है, सुखोई थर्टी एम के आई जो फाइटर प्लेन था, ये देख रहे हैं आप जो पिक्चर में, उससे जो ब्रह्मोस मिसाइल को लॉन्च किया गया। और इसी के साथ जो इंडिया है वो उन्होंने जो ये मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल, उसको जल यानी वाटर से और उसको हवा से भी लॉन्च कर सकता है, एयर से, और अपने कह सकते हैं जो ज़मीन होती है उससे भी दागने की जो क्षमता है उसका सफल टेस्टिंग कर ली है। तो थोड़ा सा जान लेते हैं ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में और इस पूरे टेस्ट के बारे में, जिससे हमारे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना हो सकती है, जो जो भी फैक्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे पहले तो ये देख लेते हैं इसको किस फाइटर प्लेन से लॉन्च किया गया ब्रह्मोस मिसाइल को। तो सुखोई फाइटर प्लेन तीस एम के आई से इसको लॉन्च किया गया दोस्तों, और ये फर्स्ट प्रोजेक्शन था इस फाइटर प्लेन से, और जो टेस्ट किया गया है वो सक्सेसफुल रहा। और जो ये ब्रह्मोस मिसाइल है ये एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, और ये जो विश्व का सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। सुपरसोनिक कहने का मतलब है कि जो ध्वनि होती है उससे भी तेज़ रफ्तार से ये जो मिसाइल होती है वो गति करती है, उसकी स्पीड होती है। और क्रूज मिसाइल से अगर मीनिंग देखें तो वो ऐसी मिसाइल होती है क्रूज मिसाइल जो अपेक्ष हल्के हथियार वगैरह होते हैं उनको आ, उनके परिवहन में काम आती हैं, और दूसरा वो रडार वगैरह से बच जाती हैं क्योंकि वो कम ऊंचाई पे ही कम ऊंचाई पे लेटीट्यूड फॉर्म में गति करती है, हॉरिजॉन्टल वे में, सो लेटीट्यूड नहीं हॉरिजॉन्टल वे में गति करती है। और जो भारत है वो पहला देश बन गया है पूरे विश्व का जिस जिसकी जो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है उसको लैंड से, सी से और एयर से तीनों जगह से लॉन्च किया जा सकता है। इसके अलावा ब्रह्मोस मिसाइल की क्वालिटी मतलब कह सकते हैं अपने उनकी बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स की, विशेषताओं की बात करें तो जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो एक सेकंड में एक किलोमीटर जा सकती है, यानी इसकी जो स्पीड है वो एक किलोमीटर प्रति सेकंड, एक किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी कि एक मिनट में वो साठ किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। बहुत ही तेज़ मिसाइल है क्योंकि ध्वनि से तेज़ है, हमने जैसे कि देखा था। और इसकी क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी की क्या, जिसकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसकी जो लेंथ होती है, लंबाई जो होती है, वो 8.4 मीटर लंबी होती है मिसाइल और ये 3000 किलोग्राम तक का जो भी हथियार वगैरह होती है उनको ये परिवहन कर सकती है। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में थोड़ा सा और जानेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। जो ब्रह्मोस मिसाइल की जो रेंज होती है वो 300 किलोमीटर तक होती है। कहने का मतलब है कि ये 300 किलोमीटर के दायरे तक वार कर सकती है। दोस्तों, आपको जैसा कि पता होगा कि इंडिया ने एक organisation, international organisation MTCR, missile technology control regime, उसकी जो मेंबरशिप ली थी, उसके पीछे भी यही उद्देश्य था कि हम इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है, जो तीस, तीन सौ किलोमीटर से दायरे से अधिक जो वार करने वाली मिसाइल हैं, वो टेक्नोलॉजी हम हासिल कर पाएँ, इसीलिए हम कर सकते हैं। और अगर इस ब्रह्मोस मिसाइल को सुखोई फाइटर प्लेन से छोड़ा जाएगा तो इसकी जो रेंज है वो 400 किलोमीटर तक हो जाएगी। दूसरा दोस्तों ये है कि इसका जो टेक्निकल प्रोसेस है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है और इस तरह का जो वजन है और उसका रेंज है, ऐसी कोई भी आप कह सकते हैं मिसाइल वर्ल्ड में कहीं नहीं है। यानी कि ये जो उन्होंने टेक्नोलॉजी सिर्फ हमारे पास है और ये भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम जैसे कहते हैं ना, ढाई मोर्चों पे युद्ध की संभावना कभी भी रह सकती है। पाकिस्तान युद्ध कर सकता है, चाइना के साथ लड़ना पड़ सकता है और बांग्लादेश से भी हमें वार का सामना करना पड़ सकता है। यानी कि हमें सभी मोर्चों पे सतर्क रहना इस जो परिप्रेक्ष्य में ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल हैं और क्रूज मिसाइल वो मिसाइल होती है जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया है, जो लो अल्टीट्यूड्स होती हैं उन पर वो फ्लाई करती हैं और जो रडार से बच जाती हैं। एक और मिसाइलें होती हैं बैलिस्टिक मिसाइल्स। बैलिस्टिक्स जो मिसाइल्स होती हैं जैसे अग्नि वगैरह होती हैं, उनके बारे में कहा जाता है दागो और भूल जाओ। कहने का मतलब है उनको एक बार जब प्रोजेक्ट कर दिया, प्रोजेक्शन कर दिया उनका, उसके बाद उनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। और जो ये अपने क्रूज मिसाइल्स होती है उनको एक बार आप छोड़ दिया उसके बाद भी आप कंट्रोल कर सकती है, क्योंकि इनका जो सिस्टम होता है वो एक टेक्नोलॉजी वाले वर्जन होता है, मैनुएबल वर्जन। यानी कहने का मतलब है कि इस ब्रह्मोस मिसाइल को मैंने किसी टारगेट पे छोड़ा, उसके बाद अगर वो टारगेट है वो अब अपनी वो भी मूवमेंट कर रहा है तो ये मिसाइल अकॉर्डिंग उसके भी मूवमेंट करेगी। कहने का मतलब है कि अगर पाकिस्तान का कोई टैंक है उसको लक्ष्य करके मैंने ब्रह्मोस मिसाइल को छोड़ा और पाकिस्तान का टैंक वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है, तो मिसाइल भी जहाँ जहाँ वो टैंक जाएगा उसके पीछे पीछे जाएगी और जब तक उसको नष्ट नहीं करेगी तब तक वो आ, कहने का मतलब है आ, अपने जो टारगेट में पूरा नहीं होगी आ, तब तक वो आ, नष्ट नहीं होगी। और ब्रह्मोस मिसाइल को डेवलप किसने किया है, तो एक कॉरपोरेशन बनाया गया था ब्रह्मोस कॉरपोरेशन, उसके द्वारा इसको डेवलप किया गया और ये एक जॉइंट वेंचर था, दो देशों की जॉइंट वेंचर था, एक तो था इंडिया का, एक था रशिया का। इंडिया का तो डीआरडीओ होता है, आ, उसने इसमें मतलब सहयोग किया, और रशिया का जो एन पी ओ मसीनो स्टिनो निका जो था, आ, मशीन स्टिनिका, उन दोनों के जॉइंट वेंचर से इसको बनाया गया था। और जो ब्रह्मोस मिसाइल का जो नामकरण किया गया वो भारत और रूस की जो नदियाँ होती हैं उनके नाम पर किया गया। भारत की तो ब्रह्मपुत्र से इसका ब्रह्म लिया गया और रशिया की जो आप कह सकते हैं मस्कावा जो रिवर है उसके से इसका मोस वाला जो बाद वाला जो पोर्शन है वो लिया गया। और जो रशिया जो ये मिसाइल है उसकी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहा है और इंडिया ने जो या इसको एबिलिटी विकसित की है ताकि जिस मिसाइल को है गाइड किया जा सकते ड्यूरिंग जो फ्लाइट है उसकी, उसके द्वारा इसको गाइड किया, उसको कंट्रोल करना वो इंडिया ने टेक्नोलॉजी डेवलप की है और जो इसकी मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो रशिया ने हमें प्रदान की है। इसके अलावा वही चीज़ मैंने बताई जो है कि अगर ये अपना जो मार्ग है वो बदल सकती है अकॉर्डिंग टू टारगेट और इसको जो अपने कह सकते हैं फ्लाई कराया जा सकता है, वर्टिकल वे में भी करवाया जा सकता है और हॉरिजॉन्टल वे में भी करवाया जा सकता है लॉन्चर के थ्रू। तो ये थोड़ा सा ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में जान लिया। दोस्तों चूँकि टेक्नोलॉजी पे हमारे क्वेश्चन आ सकते हैं, प्री में भी आ सकता है, मेंस में भी आ सकता है और अभी बहुत बड़ी उपलब्धि है तो डेफिनेटली इस पर क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना अधिक रहती है। तो आप इस पर थोड़ा सा ये जो भी फैक्ट बताए गए हैं, मैंने बेसिक्स भी बताया दिया, क्रूज मिसाइल्स और बैलिस्टिक मिसाइल में डिफरेंस क्या है, इसके अलावा क्रूज मिसाइल होती क्या है, ब्रह्मोस की विशेषता क्या है, इसका थोड़ा सा हिस्ट्री बैकग्राउंड भी हमने जान लिया। अब आते हैं अगली न्यूज़ पर दोस्तों। अगली जो न्यूज़ है वो दलवीर भंडारी से संबंधित है। दोस्तों आ, कल के जो डेली न्यूज़ एनालिसिस में हमने दलवीर भंडारी के बारे में बताया ही था कि उनको जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है उनमें री जज के लिए इलेक्टेड हुए हैं, री इलेक्टेड हुए हैं। थोड़ा सा उनकी मतलब पर्सनल डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं क्योंकि आ, हमारे जो आर एस में जो पर्सनैलिटीज होते हैं उन पर क्वेश्चन आते हैं। जो दलवीर भंडारी हैं वो राजस्थान हाईकोर्ट में एडवोकेसी कर चुके हैं, यानी एडवोकेट रहे हैं, वकालत कर चुके हैं। इसके अलावा जो दलवीर भंडारी साहब हैं वो महाराष्ट्र हाईकोर्ट में महाराष्ट्र हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस रहे हैं, यानी मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। साथ ही वे सुप्रीम कोर्ट में जज भी रहे हैं और 2012 में पहली बार इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए उनका चयन हुआ था। वे सेकंड इंडियन जज हैं और दूसरे भारतीय हैं जिनका इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में दूसरी बार निर्वाचन निर्वाचन हुआ। इससे पहले डूंगरपुर के डूंगरपुर के नागेंद्र सिंह थे, जो राजस्थान के थे, डूंगरपुर के नागेंद्र सिंह थे, वो भी अपने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में हैं। दो बार मतलब कह सकते हैं कि वहाँ के जज बने थे, लेकिन दो बार बने थे और अब जो दलवीर भंडारी हैं वो भी दो बार बन चुके हैं। जो नागेंद्र सिंह हैं वो वहाँ प्रेसिडेंट बने थे, मतलब एक बार जज रहे, दूसरी बार भी जज बने और जज के साथ वो प्रेसिडेंट भी बने।
और जो ये दलवीर भंडारी वो जजी हैं, यानी प्रेसिडेंट का मतलब एक तरह से कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने। और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में आ, कह सकते हैं कि जो सबसे पहले जज बनने वाले भारतीय अगर कौन थे, अगर ऐसा पूछा जाता है तो वो बी एन राव थे। तो थोड़ा सा फैक्ट है कि वो उन्होंने दलवीर भंडारी कहाँ कहाँ रहे हैं, तो राजस्थान इससे पूछा जा सकता है कि दलवीर भंडारी के बारे में निम्न में से सत्य कथन कौन सा है या असत्य कथन कौन सा है। तो ये जो फैक्ट है सब हमें पता होना चाहिए कि वह दूसरी बार मतलब कह सकते हैं दूसरी बार जज बने हैं, दूसरी बार जज बने वाले दूसरे भारतीय हैं, उनसे पहले नगेंद्र सिंह बन चुके हैं, महाराष्ट्र हाईकोर्ट में भी रहे हैं, मतलब मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी जज रहे हैं, राजस्थान हाईकोर्ट में वकालत कर चुके हैं, वकील भी रहे हैं। तो ये थोड़े से फैक्ट हैं, हमें पता होने चाहिए। अब आते हैं अगली न्यूज़ पर दोस्तों। अगली जो न्यूज़ है वो विराट कोहली से संबंधित है। दोस्तों ये न्यूज़ थोड़ी पुरानी है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसे कवर किया है। जो विराट कोहली हैं वो इंटरनेशनल कैरियर में उन्होंने 50 सेंचुरी पूरी कर ली, यानी सेंचुरी की 50 पूरी कर ली, 50 शतक लगा चुके हैं अंतर्राष्ट्रीय अपने कैरियर में। और ये सबसे फास्टेस्ट है, यानी सबसे तेज 50 अंतर्राष्ट्रीय शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं विराट कोहली। हालाँकि ये जो रिकॉर्ड है सबसे तेज 50 शतक लगाने वाला, ये उनका इंडिविजुअल रिकॉर्ड नहीं है, ये थोड़ा कह सकते हैं जॉइंट वेंचर टाइप है, यानी हाशिम अमला है वो वो भी आ, कह सकते हैं उन्होंने भी उतनी ही पारियों में पचास शतक लगाए थे अंतर्राष्ट्रीय जितने में विराट कोहली लगाए हैं। तो ये थोड़ा पता होना चाहिए कि पचास शतक तो लगाए हैं लेकिन सबसे फास्टेस्ट लगाए हैं और हाशिम अमला के साथ संयुक्त रूप से इस रिकॉर्ड को होल्ड कर रहे हैं। किस टेस्ट मैच में लगाया तो कोलकाता टेस्ट मैच में लगाया गया था। किस टीम के खिलाफ लगाया तो श्रीलंका की टीम के खिलाफ लगाया गया था। तो ये फैक्ट पता होना चाहिए। अभी जो Uttar Pradesh public service commission के एग्जाम हुए थे, प्री के एग्जाम, उसमें मिताली राज को लेकर ऐसे ही कुछ फैक्ट पूछे गए थे, तो इसी के लिए ऐसे विराट कोहली को लेकर भी हमारे एग्जाम में पूछा जा सकता है जब भी एग्जाम होंगे, क्योंकि विराट कोहली एक बहुत बड़े खिलाड़ी हैं। इसके अलावा अगली जो न्यूज़ है वो अफगानिस्तान से संबंधित है दोस्तों। अभी आपको पता होगा कि अंडर नाइनटीन एशिया कप जो क्रिकेट का होता है उसका आयोजन किया गया था, तो ये जो टूर्नामेंट है वो अफगानिस्तान ने जीत लिया। तो ये पता होना चाहिए कि अंडर नाइनटीन एशिया कप किसने जीता, तो अफगानिस्तान ने जीता, क्योंकि हमारे दिमाग में जनरली अफगानिस्तान तो आएगा ही नहीं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि अफगानिस्तान क्रिकेट में शक्ति तो बन रहा है लेकिन अभी बड़ी शक्ति बनी नहीं है। अब आते हैं अगली न्यूज़ पर दोस्तों। अगली जो न्यूज़ है वो prime minister's women's power centre स्थापित किए जा रहे हैं, उनसे संबंधित एक योजना है प्रधानमंत्री महिला शक्ति योजना, ठीक है, जिसको कल कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी उसमें मंजूरी दी गई थी। थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि इस योजना का पर्पज क्या है। प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र योजना का पर्पज ये है दोस्तों, जो ग्रामीण महिलाएँ होती हैं, जो रूरल वुमेन होती है, उनका एम्पावरमेंट करना, उनका सशक्तिकरण करना। अब ये सशक्तिकरण कैसे होगा? महिलाओं से संबंधित जो भी मुद्दे हैं उनमें टेक्निकल असिस्टेंस दी जाएगी राज्यों को, यानी कि जैसे कि जो राजस्थान में अगर प्रत्येक ज़िले में एक प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र खुलेगा तो उसमें कह सकते हैं जो ग्रामीण महिलाएँ होती हैं उनसे संबंधित जितने भी इश्यूज होते हैं उनसे संबंधित जो भी टेक्निकल सहायता है वो सेंट्रल है वो स्टेट को देगा और फिर उनसे उनका कह सकते हैं वुमेंस का एम्पावरमेंट होगा। मतलब उनको वो तकनीकी तकनीका का ज्ञान करा सकते हैं, टेक्नोलॉजी के बारे में सिखा सकते हैं, उनका डिजिटलाइजेशन कर सकते हैं।
और भी उनको स्किल डेवलपमेंट कर सकते हैं, ऐसा इसमें पूरा प्रावधान किया गया है। तो थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये योजना ऐसे ही पूछा जा सकता है, नहीं पूछा जाए तो वुमेन एम्पावरमेंट से संबंधित कभी भी अगर ऐसे वगैरह आ जाता है तो उसमें भी इस योजना का उल्लेख कर सकते हैं। अब आते हैं अगली न्यूज़ पर दोस्तों। अगली न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो है कल जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी उसमें फाइनेंस कमीशन के गठन को मंजूरी दी गई। ये जो फाइनेंस कमीशन है वो पंद्रहवा फाइनेंस कमीशन है और ये जो फाइनेंस कमीशन है यानी वित्त आयोग, ये जो कार्य करेगा ये 2020 से लगाकर 2025 तक कार्य करेगा। अभी वर्तमान में कौन सा फाइनेंस कमीशन कार्य कर रहा है तो वो चौदहवा फोर्टीनवा फाइनेंस कमीशन वर्क कर रहा है, जिसके अध्यक्ष why we Reddy हैं, जो आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं। थोड़ा सा फाइनेंस कमीशन का बैकग्राउंड जान लेते हैं। फाइनेंस कमीशन का जो प्रावधान है वो संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत किया गया है और ऐसे प्रावधान है कि प्रत्येक पाँच साल में या फिर अगर ज़रूरत हो तो पाँच साल से पहले भी इसका गठन किया जाएगा और इसका जो गठन किया जाएगा वो प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री यानी कि राष्ट्रपति महोदय के द्वारा किया जाएगा। लेकिन गठन तो फाइनेंस कमीशन का कौन करेगा? राष्ट्रपति। लेकिन इसके जो मेंबर्स होंगे उनका क्वालिफिकेशन जो तय करेगी वो कौन करेगी? पार्लियामेंट यानी संसद तय करेगी। ये ध्यान रखना, गठन कौन करेगा? राष्ट्रपति। लेकिन इसके सदस्यों की क्वालिफिकेशन कौन तय करेगा? पार्लियामेंट के मेंबर तय करेंगे। आ, थोड़ा वित्त आयोग जो होगा उसके कार्यों के बारे में जान लेते हैं। ये सेंट्रल वित्त आयोग है, ध्यान रखिएगा। एक होता है सेंट्रल वित्त आयोग, एक होता है स्टेट फाइनेंस कमीशन यानी राज्य वित्त आयोग। राज्य वित्त आयोग तो क्या करता है, जो भी अपने पंचायतें होती है या नगरीय प्रशासन के जो भी नगर निगम वगैरह हैं और उनको कितना एलोकेशन किया जाए धन का वो तय करता है। उसका जो मतलब कह सकते हैं गठन किया गया है वो अपने जो तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संविधान संशोधन किया गया था उसके तहत उसका गठन किया गया। ये है सेंट्रल वित्त आयोग। तो इसका जो कार्य होता है वो ये होता है कि जो टैक्सेस मिलते हैं, टैक्सेस होते हैं, जो कर मिलते हैं, उनका बंटवारा करना राज्यों के बीच और केंद्र सरकार के बीच, उन जो करों का बंटवारा कैसे होगा, जितने भी फार्मूले कैसे बनेंगे, ये सब कौन करता है? वित्त आयोग करता है, सेंट्रल वित्त आयोग। इसके अलावा जो भी अपने भारत की संचित निधि होती है उससे जो विभिन्न राज्य हैं जैसे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह, इनको कितना ग्रांट देना है, अनुदान देना है, ये सब कौन तय करता है? वित्त आयोग तय करता है। इसके अलावा आप ये कह सकते हैं अगर कोई भी आप कह सकते हैं वित्त मामलों से संबंधित, फाइनेंशियल रिलेशन से संबंधित अगर कोई इश्यू उभरता है सेंट्रल और स्टेट के बीच में, तो उन इश्यू की मॉनिटरिंग करता है ये जो ये वित्त आयोग होता है। अब जो ये वित्त आयोग गठित होगा 2020 से लगाकर 2025 तक, ठीक है, तो इसके सामने कुछ चैलेंजेज होंगे। तो चैलेंजेस कौन-कौन से होंगे उनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। दोस्तों अभी क्या है कि हमारे देश में जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट तो काफ़ी आ रहा है, लेकिन ये अनबैलेंस डिस्ट्रीब्यूशन में आ रहा है। कहने का मतलब ये है कि जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आ रहा है एफडीआई वगैरह जो भी आ रहा है, वो कुछ राज्यों में तो बहुत आ रहा है और कुछ जो राज्य उनमें नहीं आ जैसे गुजरात है, अपने महाराष्ट्र है, इनमें बहुत ज़्यादा आ रहा है, लेकिन बिहार है, झारखंड है, वहाँ प्राइवेट जो इन्वेस्टर्स हैं वो इन्वेस्ट कर ही नहीं रहे हैं। तो फिर इससे क्या होता है कि जो अलग अलग राज्य हैं उनमें असमानता बढ़ रही है। तो इस असमानता को कैसे दूर किया जाए, इसको ये चैलेंज होगा जो इस जो फाइनेंस कमीशन के बारे में। इसके अलावा जो आपको पता होती है सेंट्रल की एक स्कीम है उदय योजना। उदय योजना के तहत जो जितनी भी बिजली कंपनियाँ हैं उनको घाटे से उबारा जा रहा है। तो इसके लिए जो उनको घाटे से उबारने के लिए जो स्टेट गवर्नमेंट होती है वो उनको पैसा देती है कंपनियों को, उनका लोन वगैरह सब वो थोड़ा वैन करती हैं। तो राजस्थान में भी उदय योजना लागू की गई है, बेसिकली सेंट्रल की योजना है, ठीक है। तो जो उदय योजना है उससे भी जो स्टेट्स हैं उनको घाटा हो रहा है, तो उनके मतलब कह सकते हैं वित्तीय, आप कह सकते हैं ऑटोनॉमी है, स्वायत्तता है, वो प्रभावित हो रही है। तो उसको भी अब इसका कैसे सॉल्यूशन होगा, ये भी इसके सामने चैलेंजेस होगा। इसके अलावा आजकल आपको पता है जैसे कि क्लाइमेट चेंज काफ़ी हो रहा है, तो डिजास्टर काफ़ी आ रहे हैं, तो डिजास्टर पे काफ़ी इकोनॉमी को काफ़ी लॉस होता है, तो उसके लिए भी कैसे फंड अलॉट होगा वगैरह वो भी सब डिसाइड करना इस वित्त आयोग के सामने एक चुनौती होगी। अब आते हैं अगली न्यूज़ पे दोस्तों। कल जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, उस कैबिनेट की मीटिंग में आ, जो एक बैंक है European reconstruction and development bank, यानी यूरोपीय पुनर्निर्माण एंड विकास बैंक, तो उस बैंक का जो भारत है वो सदस्य बन चुका है ऑफिशियली। उसकी जो मेंबरशिप है वो कल कैबिनेट की मीटिंग में अप्रूव कर दी गई। तो ऐसा पूछा जा सकता है एग्जाम में हमारे कि निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का भारत सदस्य है, तो इसमें अगर ये ऑप्शन दे दे तो ये पता होना चाहिए कि ये बिल्कुल है यूरोपीय जो कह सकते हैं पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक का मेंबर है भारत, तो ये थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। अगली न्यूज़ पे आते हैं दोस्तों। अगली जो न्यूज़ है वो रॉबर्ट मुगाबे से संबंधित है। दोस्तों ये भी रॉबर्ट मुगाबे काफ़ी टाइम से चर्चित हैं, ये न्यूज़ कवर नहीं हो पाई थी पहले, तो हमने कवर करने की कोशिश की आज। रॉबर्ट मुगाबे हैं वो जिम्बाब्वे के प्रेसिडेंट थे और उन्हें अभी जो जिम्बाब्वे में राजनीतिक परिस्थितियाँ बदली हैं उनके मदद उनको वहाँ से हटा दिया गया है। थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए कि जो रॉबर्ट मुगाबे हैं वो उनका संबंध किस देश से है, तो जिम्बाब्वे के हैं और जिम्बाब्वे के वो प्रेसिडेंट रहे हैं, राष्ट्रपति रहे हैं, और ये जो अश्वेत लोग होते हैं उनके काफ़ी पैरोकार रहे हैं। और मुझे याद है कि क्रिकेट में जब ये रॉबर्ट मुगाबे पहली बार बने थे जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति 2004 के आसपास, तो उस 2004 के आसपास उन्होंने कुछ पॉलिसी बनाई थी, राष्ट्रपति पहले ही बन चुके थे, उन्होंने कुछ पॉलिसी बनाई थी जिसमें जो अश्वेत लोग होते हैं, ठीक है, उनके लिए काफ़ी उनको काफ़ी रियायतें दी थी। इसलिए काफ़ी जो बड़े बड़े क्रिकेटर थे जो श्वेत लोग थे, जैसे कि अपने हीथ स्ट्रीक वगैरह थे, तो उस समय वो जिम्बाब्वे को छोड़ के इंग्लैंड चले गए थे और तब तातेंदा टाइबू को जिम्बाब्वे का कैप्टन बनाया गया था। तो उस समय थोड़ा सा इश्यू थोड़ा सा जान लिया, कहानी मुझे याद आ गई इसलिए।
जो रॉबर्ट मुगाबे को पता होना चाहिए, अपने इतना पता होना चाहिए कि वो किस देश से संबंधित हैं, जिम्बाब्वे से, और वहाँ के प्रेसिडेंट रहे हैं, उनको हाल ही में हटाया गया है, ये थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब आते हैं अगली न्यूज़ पे दोस्तों। अगली जो न्यूज़ है वो पब्लिक मेडिसिन से संबंधित एक प्राइम मिनिस्टर्स की स्कीम है, prime minister's scheme of public medicine, यानी कि अगर हिंदी में कहूँ तो प्रधानमंत्री जन औषधि योजना, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना उससे संबंधित है। तो दोस्तों जैसा कि इस योजना का जो उद्देश्य है, इसमें क्या किया जाएगा कि जो affordable drugs and surgical instrument instruments आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, यानी कि आ, आपको जो दवाइयाँ मिलेगी या ड्रग्स या मेडिसिन दवाइयाँ जो भी होंगी वो आपको कम दामों पे मिलेगी, जो आपके कह सकते हैं बजट में होगी। इसके अलावा आपको सर्जिकल जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो भी आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो ये योजना दोस्तों पहले इसको योजना को उत्तर प्रदेश में लागू किया गया, फिर कश्मीर में लागू किया गया और अब तीसरा स्टेट होगा राजस्थान जहाँ इस योजना को लागू किया जाएगा। हालांकि हमारे यहाँ तो पहले भी ही जो अशोक गहलोत जी का कार्यकाल था पिछला, उसमें मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत की गई थी, उसमें दवाइयाँ हैं वो फ्री में ऑलरेडी हमें मिलती हैं। लेकिन उसके लिए आपको क्या होगा, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाओ, वहाँ से आप इलाज करो, तभी आपको दवाएँ मिलेगी, फ्री में, मुफ्त में मिलेगी, जेनेरिक दवाएँ मिलेगी इस योजना के तहत। तो ये योजना राजस्थान में अच्छी चली, फिर तमिलनाडु में भी इसको लागू किया गया तो फिर वहाँ भी अच्छी चली। तो फिर प्रधानमंत्री जी ने सोचा क्योंकि सेंट्रल लेवल पर भी इस योजना को लागू किया जाए, तो इस योजना को सेंट्रल लेवल पर लागू किया गया और इस योजना का नाम रखा गया प्रधानमंत्री जन औषधि योजना। अब इस योजना को राजस्थान में लागू किया जा रहा है, लेकिन इस योजना का थोड़ा विस्तार कर दिया गया है। इसमें क्या किया जाएगा दोस्तों, दवाई आपको फ्री नहीं मिलेगी, आपको सस्ती मिलेगी, मार्केट से बहुत सस्ती मिलेगी। दूसरा ये होगा कि जो आपको ये दवाएं मिलेगी वो आप प्राइवेट हॉस्पिटल से इलाज कराते हैं तो भी आपको इसका बेनिफिट मिल जाएगा। तो ये थोड़ा सा योजना में डिफरेंस है अपने मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना से। जैसे कि जोधपुर एम्स है या फिर जोधपुर एम्स है, तो वहाँ भी इस योजना को लागू किया गया है, प्रधानमंत्री जन औषधि योजना को जोधपुर एम्स में भी लागू किया गया है। तो जबकि जोधपुर एम्स में आपको जो दवाएँ मिलती हैं वो बाहर से खरीदनी पड़ती थी, लेकिन अब आपको सस्ती मिल जाएगी। अब आते हैं अगले न्यूज़ पे दोस्तों। वो जो न्यूज़ है वो बॉन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस से संबंधित है। दोस्तों इसको लेकर आज पत्रिका में एक आर्टिकल आया था, हालांकि इसमें ज़्यादा कुछ पॉइंट है नहीं। पहला तो ये पता होना चाहिए कि जो ये बॉन क्लाइमेट जो है ये किसकी अध्यक्षता में किया गया है, तो ये फिजी की अध्यक्षता में किया गया। ये कहाँ आयोजित किया गया, तो ये जर्मनी में आयोजित किया गया, जर्मनी के बॉन शहर में। ये सी ओ पी ट्वेंटी थ्री था, conference of parties twenty three था। तो अब इसमें भी आर्टिकल में ये बताया गया कि इसका भी कुछ खास कुल जमा निष्कर्ष नहीं निकला, ठीक है। ये जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, अमेरिका जैसे कंट्रीज हैं, उनका मांग यही है कि जो पेरिस एग्रीमेंट का इम्प्लीमेंटेशन तो होना चाहिए, लेकिन उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए सभी देशों को इक्वल एफर्ट्स करने होंगे, सबको समान प्रयास करने होंगे। ऐसा नहीं कि आप जो विकसित देश हैं वो अलग प्रयास करें, उनको ज़्यादा प्रयास करने होंगे, जो विकासशील देश हैं, डेवलपिंग कंट्रीज है लाइक इंडिया वगैरह, उनको कम प्रयास करने होंगे। क्योंकि तो ये कह रहे हैं, जबकि जो विकासशील देश हैं बात उनका तर्क है कि भाई इक्वल एफर्ट्स तो कैसे कर सकते हैं, आपने जो जलवायु को ज़्यादा नुकसान पहुँचाई है तो आपको ज़्यादा प्रयास करने होंगे, हम तो अभी विकसित भी नहीं हुए हैं, अगर हम अगर अभी से अगर जीवाश्म ईंधन वगैरह को बंद कर देंगे, कोयला वगैरह को, तो हमारी इकोनॉमी तो ढह जाएगी। तो ये जो इश्यू चल रहा है वो कंटिन्यू चल रहा है और ये आज आज की बात नहीं, कंटिन्यू चल रहा है और आगे भी चलेगा। ठीक है, तो ये थोड़ा सा पता होना चाहिए कि अपने जलवायु परिवर्तन पे सही ढंग से कार्रवाई क्यों नहीं हो पा रही है, क्योंकि विकासशील देश और विकसित देशों में एक कह सकते हैं उनकी अपने अपने निजी हित हैं और वो एक राय नहीं बना पा रहे हैं। तो इसी के साथ आज का ये डेली न्यूज एनालिसिस ये समाप्त करता हूँ। दोस्तों, आज के डेली न्यूज एनालिसिस में हमने कुछ परिवर्तन किए हैं, जो आपको स्लाइड आप देख रहे हैं वो आपको आज इंग्लिश में प्रोवाइड करवाई गई हैं। काफ़ी टाइम से डिमांड आ रही थी कि स्लाइड्स कम से कम इंग्लिश में प्रोवाइड करवाई जाएँ, क्योंकि काफ़ी जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो भी RPSC Only के से जुड़े हुए हैं, उनमें से काफ़ी तो आ, कह सकते हैं फाउंडर मेंबर हैं एक तरह से, तो आ, उनकी इस राय पे शुरू किया गया है। हालांकि ये कह सकते हैं आप अभी ट्रायल मोड पे ही हैं, कैसा रिस्पॉन्स आता है, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स का कैसा रिस्पॉन्स रहता है, जो भी आपको कैसा लगा, अच्छा बुरा विद लॉजिक आपको सब कमेंट बॉक्स में बताना है, अगर जैसा भी आपको लगता है। तो इसी के साथ मैं ये डेली न्यूज एनालिसिस यहीं समाप्त करता हूँ। इसको सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।